हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू सुजगे टेनिक जोन आज की वीडियो में कुछ प्रैक्टिस कोशन करेंगे और यह सभी कोशन काफी इंपोटेंट है जो कि आपके एक्जाम में आ सकते हैं और मैं ऐसी कई सारी वीडियो बनाता रहूंगा लगा टॉपिक के ओपर ताकि आपके एक्जाम में आपको काफी हेल्प मिले तो जो सबसे पहला कोशन है वह है वीच टैप आफ सेफटी साइन इंडिकेट वर्ट मस्ट बीड़न इसमें कौन साइट सेफटी साइन यह इंडिकेट करता है कि यह करना जरूरी है प्रोबिशन साइन मेंडेटरी साइन वार्निंग किया जाता है option A triangle option B है और फट्री ऑसर गल ऑप्शन भी एर ट्रैंगल ओप्शं फी है आइसक्वायर और एक्टेंगल तो इसका सही आंसर है औप्षन सी और स्कॉायर वर्निंग सेफ्टी साइन है डिनोड किया जाता है अशर्कल अट्राइंगल और स्कॉायर और रेक्टेंगल तो इसका सही आंसर है और ट्राइंगल ओ एस एचेइश टैनफोर ऑग्राइजेशन सेफ्टी एंड हेल्थ एक्ट ऑक्क्यूपेशनल और एंड हेल्थ एक्ट या पिन अप्ट तो इसका सही आंसर है और क्यूपेशनल सेफ्टी एंड हैल्थ एक्ट कोशन नबर फाइव लास से फायर एक्टिक उसर तू बी यूज़ड हों जो क्लास एका फायर एक्टिक उसको किस टाइप से लेगी हुई आपको बुझाने क कि यूज में लिया जाता है तो जो और तो इसका सही आंसर है वह है और एंड्टिक से लगी हुई कागे लगी से लगी हुई आपको बुझाने के लिए क्लास ए का फायर आंस्टिक उसर यूज़ करना चाहिए किस से लगी आज आपको बुझाने के लिए यूज किया जाता है तो इसका सही आंसर है यानि कि कहीं पर लिक्विड गैस की विश्याग लगी है तो आपको बुझाने के लिए यूज करना चाहिए कोश्चन नमबर सेवन विच गैस फिल्ड इन हैलोन एक्सिंटर आता है उसमें किस तरीके की गैस भरी जाती है तो आप्शन नहीं है ब्रोमो क्लोरीडी फ्लोरो मिथेन यानि कि बी सीय बोला जाता है और ऑप्शन भी है ब्रोमो क्लोरीन फ्लोरीन तो इसका सही आंसर है ऑप लेक्टिकल एक्यूमेंट में आग लगी है तो किस टाइब का फाइर यूज करना चाहिए फॉर्म टाइप ड्राइट टाइप यानिकी ड्राइप पाउडर का जाता है या फिर सीयो टू टाइप या फिर प्राइजिंग लिक्विट या फिर नन अब देज तो विप्राइ जाएगी और आपको शॉक लग जाएगा और आपको यहां पर यहां बंद हो जाएगी तो नमबर नाइंड बेस टाइप फायर एस्टिक उसर मस्ट भी यूज वन फ्लेमेबल लिक्विड अगर कभी लिक्विड से आग लगी है तो किस तरीके का फायर यूज करना चाहिए प्राइब यहां प्राइब लिक्विड या पिन अब इसका सही आंसर है फॉर्म टाइब लिक्विड से लगी है तो जब उसमें डालेंगे तो क्या करेगा वहां पर जो भी ऑक्सिजन इसको ब्लॉक कर देगा इसके वैसे आग लगनी बंद हो जाएगे इसको बोला बोला पास इस्टेंड फॉर्स तो यह पास का मतलब है कि आप यूज कर तो उसको बोलते हैं पास तो पास का मतलब क्या है उप्शन है बोलता है पुल आम शुट स्क्विज ऑफ्शन भी है पूश आम शुट स्विप और ऑ्प्शन डी है पुश एम स्विज शाउट तो इसका आज़िए आंसर है ऑफ्शन पूल एम स्विज स्विप बिखेज़न नबर 11 यहां पर एक साइंट दिख़रा है साइन का मतलब क्या है तो इसके लिए आपके पास चार ओप्षिन है लेजर बीम ड्रौप अर्फिंग या देंजर एलेक्तिसीटी सिटिक तो इसका साही क्या अंसर है कि डू नोट यूज मॉबाइल फोन कई आप देखा होगा जब भी आप किसी केमिकल फेक्ट्र में जाते हो यहां फिर लाइब्रेरी में जाते हो तो इसका मतलब है कि फोन यूज करना अलाव नहीं है तो यहां पर अपको साइन दिख रहे हैं तो किस चीश का साइन है लिसेंगे क्यों गाना सुनने का यह यह प्रोटेक्शन मस्ट बी वॉन यादि के आपको यह की प्रोटेक्शन करने ज़रूरी है यह फिर नोट प्रटेक्ट्ट्ट यह यह फिर कमत बचाहों फिर ओलफ्ट तो इसका सही आंसर है option B, okay, question number 14, danger sign or unit by, जो danger का sign है, वो किस ते की से unit किया जाता है, a yellow triangle with a black border, a white triangle with a red border, a yellow triangle with a purple border, यहां all of this, तो इसका सही आंसर है, a white triangle with a red border, ठीक है, and last question, PEP stand for, जैसे आप कई बार अपने PEP equipment अपने साथ रखते हो, तो PEP का मतलब क्या होता है, option है इसके लिए personal protective equipment, personal part equipment, बोध हैं all of this, इसका सही आंसर है personal protective equipment, तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, और चैनल को सब्सक्राइब करें, और वीडियो से जुड़े रहें, ताकि मैं future में और भी ऐसी वीडियो लाता रहूंगा, अलग अलग topic के उपर, जो कि आपके exam के लिए काफी useful होगी आपके लिए, यंगा प्लीज के लाइक करें, सःने से जुड़े लिए ओचिंगी अधर स्थी जाओता हूंगा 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 इससाँछी दाविखरक लाइक का लाइक की स incur्चाता हूंगा पर ख़सेशटी मैं खले,